हेलो एवरीवन, बच्चों आज हम क्लास एट का एक चैप्टर पढ़ने वाले हैं जिसका टाइटल है Vishvasghat. Vishvasghat शब्द दो शब्दों से मिलकर बना है, विश्वास और आघात। अब Vishvasghat क्या हुआ, दोनों को अगर हम कंबाइन करते हैं तो Vishvasghat का मतलब होता है किसी को, किसी के विश्वास को चोट पहुंचाना, किसी के विश्वास के साथ धोखाबाजी करना Vishvasghat है। कि अब यहाँ पर क्या है, मैं आपको चैप्टर ब्रीफ कर देती हूँ। ये एक हिस्टोरिकल स्टोरी है। इसमें दो भाई हैं, दो भाइयों की कहानी है। एक का नाम है शेर सिंह और एक का नाम है वीर सिंह। वीर सिंह जो है वो रामगढ़ का राजा है। यहाँ आप देखिए ये कैरेक्टर्स हैं। वीर सिंह जो है वो रामगढ़ का राजा है और शेर सिंह जो है वो उसका बड़ा भाई है। अब नियम के अनुसार बड़े भाई को ही पिता के बाद राज्य मिला करता था। अगर बड़े बेटे में कोई खराबी है या बड़ा बेटा अच्छा राजा बनने के गुण नहीं रखता है तो उसके बाद छोटे बेटे को राजा बना दिया जाता था। इस केस में भी यहाँ पर यही हुआ है। शेर सिंह को नहीं बनाया गया राजा क्योंकि उसमें अच्छा राजा बनने की क्वालिटीज नहीं थी। वीर सिंह को राजा बना दिया गया। अब वाजिद अली के साथ जो है वीर सिंह का युद्ध होता है और ये युद्ध बहुत दिनों तक चलता रहता है, चलता रहता है, जिसमें कि वीर सिंह की हार नहीं होती है। वाजिद अली जो है वो राज मुसलमानों में और राजपूतों में बहुत झगड़े हुआ करते थे उस जमाने में, और मुसलमानों को ये लगता था, मुसलमान शासकों को, कि हम ताकतवर हैं और राजपूत राजा जो होते थे उन वो ताकतवर होते थे। अब राजपूत राजा जो है वो नियमों में रहकर लड़ाई करते थे। वीर सिंह जो है यहाँ पर वीर सिंह को हराना आ, मुश्किल हो रहा है वाजिद अली के लिए। ये बात वाजिद अली खुद मीर खान से कहता है। मीर खान उसका सेनापति है। तो एक दिन शेर सिंह वाजिद अली के पास आता है और वाजिद अली से कहता है कि वीर सिंह को हराने का मैं आपको एक रास्ता बताता हूँ। मतलब वो अंदर की जो सारी प्लानिंग है राज्य की और जो किले की बनावट है, किस दरवाजे से, किस सुरंग से राज्य में प्रवेश किया जा सकता है, ये सारी खुफिया जानकारी मैं आपको देता हूँ, आप जीत जाओगे। तो वाजिद अली कहता है कि फिर उसमें तुम्हारा मेरा क्या फायदा, मैं जीत जाऊंगा तो तुम मेरे को ये सारी जानकारी क्यों दे रहे हो। तो शेर सिंह कहता है कि जब वीर सिंह हार जाएगा तो मैं मुझे आप वहां का राजा बना देना। जब आप उसको जीत जाओगे उस राज्य को तो तो आपके हाथ में सारी बात आ जाएगी, आप वीर सिंह की जगह मुझको राजा बना देना। तो वाजिद अली जो है अंदर अंदर अपने मन में सोचता है कि जो अपने भाई के साथ गद्दारी कर सकता है वो कल को मेरे साथ भी गद्दारी कर सकता है। तो वो कहता है कि नहीं, मैं आपके साथ गद्दारी नहीं करूंगा, उससे तो मुझको बदला लेना है, मतलब अपने भाई से।
खैर, उसकी बातों को मानते हुए वाजिद अली वो सारी खुफिया जानकारी इकट्ठा करता है और वाजिद अली युद्ध जीत जाता है। अब वाजिद अली जब युद्ध जीत जाता है तो किले की जितनी भी महिलाएँ हैं वो सब जौहर कर लेती हैं। जौहर का मतलब ये मैं आपको समझा देती हूँ कि जौहर और सती प्रथा, इन दोनों में बहुत सारी समानताएँ हैं। दोनों में ही महिलाएँ जो हैं वो पुरुष जब युद्ध के लिए जाते हैं और उनको पता चलने लगता है कि हमारे पति जो है, हमारे पति, हमारे भाई, ये जो हमारे मेल फिगर है हमारे राज्य के, ये युद्ध में शहीद हो गए हैं, युद्ध जो है हार चुके हैं ये लोग। और वो महिलाएँ जो हैं वो जैसा कि आपने अभी ये पद्मावत जो मूवी आई थी इसमें आपने देखा होगा ना कि सारी महिलाएँ जो हैं वो एक बहुत बड़े अग्निकुंड में जाती हैं और जिंदा जल जाती हैं। इसको जौहर कहते हैं। जौहर का मतलब क्या कि वो मुसलमान शासकों के हाथ में अपने आप को देना नहीं मांगती हैं, मुसलमान शासकों के महलों में वो जाना नहीं मांगती हैं। तो इधर उधर युद्ध में उनके पति शहीद होते हैं और इधर ये महिलाएँ जो हैं ये पूरे अग्निकुंड में जीवित जल जाती हैं जाकर के। तो इस प्रथा को जौहर प्रथा कहा जाता है। तो सारी महिलाएँ जो हैं वो जौहर कर लेती हैं। अब वाजिद अली के साथ ये चल रहा है शेर सिंह। शेर सिंह वहाँ जाता है तो शेर सिंह वाजिद अली के साथ साथ जा रहा है। सामने से शेर सिंह का बेटा आ जाता है तेज सिंह। तो तेज सिंह वो अपने बेटे को आवाज लगाता है तो तेज सिंह जो है वो अपने पिता की करतूत को समझ जाता है और वो उसको अपने पिता कहने से मना कर देता है कि मैं आपको अपना पिता नहीं मानता हूँ, मैं आपको अपने पिता के जितना सम्मान नहीं दूँगा क्योंकि आपने हमारे राज्य के साथ गद्दारी करी है। माँ किधर है पूछता है तो कहता है कि वो मेरी माँ जो है वो ऐसे पति के साथ रहने से विधवा होना ज्यादा पसंद करती हैं, उन्होंने जौहर कर लिया। तो वाजिद अली जो है वो तेज सिंह से बहुत प्रभावित होता है और वो तेज सिंह को ऑफर करता है कि चलो ये जो राज्य मैंने जीता है रामगढ़ का, ये मैं तुमको देता हूँ शेर सिंह की जगह, तुम्हारे पिता को नहीं देता हूँ, तुमको देता हूँ। तो तेज सिंह कहता है कि मुझे खैरात में नहीं चाहिए, अगर मेरे को ये अपना राज्य जो है वापस लेना है और तुमसे मैं ये राज्य वापस लूँगा, परंतु तलवार के दम पे लूँगा। वाजिद अली जो है वो उससे बहुत प्रभावित होता है और वो उसको लगता ही नहीं है कि ये तेज सिंह जो है ये शेर सिंह का ही बेटा है, क्योंकि शेर सिंह के खून में Vishvashghat था, जबकि तेज सिंह के खून में राजपूती राजपूतों की जो आन बान और शान है वो दिखाई दे रही थी। तो वाजिद अली जो है वो शेर सिंह को भी राज्य नहीं देता है और तेज सिंह तो लेने से ही मना कर देता है और वो कहता है कि मुझे ये राज्य जो है तलवार की नोक पे ही वापस चाहिए और जिसे मैं लेकर रहूँगा। तो कहानी आप पढ़िएगा, कहानी इंटरेस्टिंग है, पढ़ेंगे आपको समझ में आएगी, आराम आराम से धीरे धीरे पढ़िएगा बेटा। Okay, that's all for today.